Hello friends, welcome back. This is our third java script tutorial series. In this tutorial, we will discuss about the how to use html tag inside the java script. So friends, आज हम देखेंगे कि कैसे अगर हमें html tag को java script में use करना हैं, तो हम उसे कैसे कर सकते हैं? चलिए start करते हैं, जैसे कि हमने एक छोड़ा सा program मनाया हुआ है, हम लोग जब इसको run करते हैं, तो हम लोग देखें इसको कई टाइप से use कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको इसको curly bracket के through use करना है, तो आप कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं यहां देखेंगे इसको start किय और यहां पर इसको close किया, जैसे कि simply हम लोग किसी programming language में करते हैं, तो आप इसको ऐसे भी use कर सकते हैं, तो आपको और अच्छे से clear होगा, तो यहां जैसे कि script start किये, starting close bracket, और यहां पर इसको closing bracket, then यहां पर script लिखा है, तो यह starting closing bracket के बीच का जो content होगा, वो हमारा script language का body क्य आप ऐसे भी इसको use कर सकते हैं, देखिए, मैं प्रोग्राम को बनाने के बाइल सको save कर रहा हूँ, अब वापस से, जैसे कि मैं इसको reload करूँगा, तो आपको यहां पर output में कोई भी changes नहीं मिलेगा, यह था आपका first concept, चली हम लोग next देखते हैं, जैसे कि देखिए, document.write इन लिखा हुआ है, यहां पर लिखा है, csc tubes for you, अब मेरे को, जैसे कि मैं इसको run कर रहा हूँ, तो देखिए, मेरे को output में एक small text के form में दिखाई दे रहा है, बट अगर मेरे को इसको bold करना है, मतलब heading के form में दिखाना है, तो इसके लिए जैसे html में heading के लिए h1 से कर देता हूँ, backslash h1, तो आप देखेंगे, जैसे कि मैं यह लिख करके save कर रहा हूँ, ठीक है, अब मैं इसको save किया, उसके बाद जब मैं इसको अपने browser पे मैं reload करूँगा, तो आप देखिएगा, कि यहां पर हमको output में क्या show होता है, इसे देखिए, यहां पर मैं reload कर र save के अंदर भी use कर सकते हैं, मैं आपको और भी दिखाता हूँ, जैसे कि आप चाहते हैं कि यह bold है, और यह हमारा underline भी हो जाए, तो underline करने के लिए हमारा u tag होता है, मैं यहां पर u tag स्टार्ट कर रहा हूँ, और यहां पर u tag से उसको close कर देता हूँ, backslash u, then save किये, अब व जैसे यहां पर मैं इसको italic करना चाहता हूँ, तो मैं यहां पर anchor tag के अंदर यहां i लिख दिया, और यहां पर anchor tag में इसको i से close कर देंगे, देखें, backslash u, then save किये, वापस से reload करते हैं, तब देखें, यहां पर CSC tools for u जो print हो रहा है, वो italic form में print हो रहा है, तो वैसे आप जो भी tag use करना चाहते हैं, जो कि मैं आपको HTML tutorials के अंदर पढ़ा रहा हूँ, अगर आप ने हमारे HTML के concept को नहीं समझा है, HTML के tutorial को नहीं दिख देखा है, तो अगर आपने हमारे वो tutorial को नहीं देखा है, तो आप प्लीस हमारे उस tutorials को देख लें, ताकि आपको यह tags के बारे में जो basic concept में बता रहा हूँ, वो चीज आपको clear हो सके, तो ऐसे आपको use करना है, तब यतने चाहें, उतने tag का use कर सकते हैं, और जावा स्क्रि result में print होता जाएगा, so friends, I hope आपको आज का यह video tutorial का concept clear हो गया होगा, आने वाले next video tutorial में हम लोग जावा स्क्रिप्ट के और भी कुछ basic concepts को समझेंगे, so friends, अगर आपको आज का यह video अच्छा लगा हो, तो हमारे videos को like करें, ज्यादा से ज्यादा share करें, अगर आपने हमारे channel क subscribe नहीं किया है, तो CSC Tunes for You को subscribe button पे click करके subscribe कर लें, और bell notifications के लिए bell के icon को में press करें, so friends, thank you for watching this video, bye